हालो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तयारी बहतर चल लए होगी तो आज के इस वीडियो में जो आपका स्यारप्य पारामेडिकल इस्टाप का एक्जाम होने वाला है 31 मर्च से तो इस वाले वीडियो में हम लोग स्यारप्य पारामेडिकल इस्टाप 2023 की परिच्छा के लिए जीके जीएस के टॉप मॉस्ट इंपॉर्टेंट कोशन को यहां पर डिसकस करने वाले हैं तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक उसे जरूर करें जो भी नए वच्चे हैं जिन वच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आउन करना ना भूले तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक कोशिन के लिए आपको 2-3 सेकंड का समय दिया जाएगा 2-3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूँगा आज के सेसन में पहला कोशन एक्स रे की खोज किसी ने की थी एक्स रे की खोज डब्लीव के रोटेंजन ने की थी तो C option correct हो जाएगा यहाँ पर आपको एक बात धियान में रखने है कि वर्स 1901 में भौतिकी का पहला नोबल प्रोशकार जो है वो रोटेंजन को दिया गया था अगर पेपर में पूछा जाए कि प्रोटान की कोज किसी ने की थी तो आपको धियान रखना कि प्रोटान की कोज गोल्ड इस्टीन ने की थी अगला कोशिन प्राचीन सिक्कों पर बीड़ा बजाते हुए दिखाया गया हिंदु राजा को था समुध्रगुप्त था समुध्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी का जाता य pry फैक्त आपको ध्यान में रखना है किसने कहा था कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा ये कहा था बाल गंगाधर तिलक ने तो बात आ गई है बाल गंगाधर तिलक की तो आपको ध्यान में रखना है कि भारती अशांती का जनक बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है और होम की जो स्थापना है वह भी बाल गंगाधर की लखने की थी ये भी आपको ध्यान में रखना है इंकलाप जदावात का नारा सबसे पहले खिसे ने दिया था भगत सिंग ने दिया था ये 송मर की गोलियों का हम सामना करेंगे ये नारा किस ने दिया था चंदर सेखर आजाद ने दिल्ली चलो का नारा सबसे पहले किस ने दिया था तो दिल्ली चलो का सबसे पहले नारा दिया था सुबाच चंदर बोस ने करो या मरो का नारा सबसे पहले किस ने दिया था मातमा गांदी ने जैजवान ज जल कम तापमान पर उबलता है इसका कारण क्या है पहाडों पर बायुदाप कम होता है तो C option करेक्ट हो जाएगा पाजमा कोशन है गाइस की समविधान का कौन सा अनुचेद राज जी को गराम पंचायत स्थापित करने का आदेश देता है अनुचेद 40 option D करेक्ट हो जाएगा अगला कोशन देखेगा कि भारत में अंगरेजी सिच्छा का मैगना काटा किसे का जाता है बुड़ डिस्पैच 1854 को का जाता है यहां पर आपको इब ध्यान में रखना है कि बुड़ डिस्पैच यह इस्ट इंटिया कंपनी बोर्ड के अध्यक्ष भी थे यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है साथमा कोश्यन आपके स्क्रीन पर यह रहा बीवाजन के कारण भारत का कौन सा उद्योग बुरी तरह प्रवावित हुआ है तो सही जवाब हो जाएगा जूट तथा रोई उद्योग सी ओप्सन करेक्ट हो जाएगा आड़मा कोश्यन देखेगा महारिशी गौतम का संबंद किस दर्सन से है महारिशी गौतम का संबंद किस दर्सन से है सी ओप्सन करेक्ट हो जाएगा महारिशी गौतम का संबंद नयाय दर्सन से है कुछ महत्यपुन फैक्ट जान लेजिए अगर पेपर में पूछा जाए कि शांके दर्सन का संबंध किसे है तो आपको धियान रखना है कि शांके दर्सन का संबंध शंत कपिल से है महारशी पतंजली का संबंध किसे है तो महारशी पतंजली का संबंध योग से है शंत गौतम का समंद किसे है तो शंत गौतम का समंद नयाय से है शंत कणाद रिशी का समंद किसे है तो शंत कणाद रिशी का समंद वैश रिशी का से है तो ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन तो रहा किस धार्मिक संपरदाय की पवित्र कुस्तक है तो रहा C option correct हो जाएगा योधियों की दस्वा question प्राथना समाच की इस्थापना किसकी पिरणा के खलसरूप हुई केसब चंदर सेन, देवेंदर नाट टैगोर, गोपाल हरी देशमुक, युस्वर चंदर विद्या सागन A option correct हो जाएगा केसब चंदर सेन हाँ अगर एक्जाम में पूछा जाएकि प्राथना समाच की इस्थापना कब हुई थी तो आपको ध्यान रखना की प्राथना समाच की इस्थापना बर्स 1867 में बंबई में हुई थी अगर एक्जाम में पूछा जाएकि प्राथना समाच के संस्थापक कौन थे तो आपको ध्यान में रखना है कि प्राथना समाज के संस्थापक थे आत्मा रंग पांडूरंग ये आपको ध्यान में रखना है 1867 में आत्मा रंग पांडूरंग ने प्राथना समाज की स्थापना की थी अगर एक्जाम में पूझा जा कि ब्रह्म समाज की इस्थापना किसी ने की थी तो आपको धियान में रखना है कि ब्रह्म समाज की इस्थापना राजा रामोराय ने की थी बेद समाज की इस्थापना किसी ने की थी तो बेद समाज की इस्थापना केसप चंदरसेन तथा के स्री धरलू ने की थी आर समाज की इस्थापना दयानन सरसुती ने की थी अगला कोशन पाल बंसका संस्थापक काउन था तो पाल बंसका संस्थापक गोपाल था यहाँ पर आपको एक बात ध्यान रखना है कि गोपाल का जो उत्रा दिखा रही था भोता धरम पाल ये भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है क्योंकि पेपर में कुछ भी पूछा जा सकता है तो सारे फैक्ट आपको अच्छी तरीके से याग कर लेने हैं अगला कोशन देखेगा वर्स 1815 इस भी में निम लिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मिय सवा की इस्थापना की जाता है भारतिय पुनर जागरण के जनक और अतीत और भविस के बीच का पुल्वी ने कहा जाता है यह भी फैक्ट आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा चौरी चौरा कांड के बाद गांदी जी ने इस्थगित कर दिया असाइहोग आंदोलो तो अप्सन C करेक्ट हो जाएगा तो अगर हम बात करें यहाँ पर आपको यह बात ध्यान रखना है कि चौरी चौरा जो कांड है यह 4 परवरी 1922 को हुआ था चौरी चौरा जो कांड हुआ था यह 4 परवरी 1922 को हुआ था यह भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा वीडियो को जल्दी से सभी बचे लाइक कर देंगे रेफ्री जरेटर खाते पदार्तों को खराब होने से बचाते हैं क्योंकि क्या कारण है ऑप्शन है करेक्ट हो जाएग है जिसके रक्त का वर्ग हो सी ओप्शन करेक्ट हो जाएगा एवी मैं तो पूर्ण फैक्ट जान लीजिए इस वर्ग में एंटेजन एवी होता है और इसमें कोई एंटिबॉडी नहीं है जो रक्त समूझ से लड़ सके इसलिए यह किसी भी रक्त वर्ग से रक्त प्राप् उचाई पर उड़ते समय सांस की परिसानी क्यों नहीं मैसूस होती क्या कारण है इसका कारण है उनमें अतरिक्ट बायू कोश होते हैं तो सी ओप्शन करक्ट हो जाएगा सत्रमा कोशन देखेगा वहाँ चुनिये जो मिसरण नहीं है वो आपको चुनना है जो मिसरण नहीं सम्मिदान के अंतर गत निम्ड में से क्यों सा एक मॉलिक अधिकार है। शिच्छा का अधिकार , काम का अधिकार संपत्ती का अधिकार सूचना का अधिकार सही जवाब हो जाएगा option A मैं तो पूर्ण fact जान लेजिए 6वा संसोधन के द्वारा सिच्छा के अधिकार को अनुछेत 21 का के तहट मौलिक अधिकार के रोब में सामिल किया गया सूचना के अधिकार को भी means option C correct के पूर्ण fact जान लेजिए केरल की अधिकारिक भासा मलायम है ये तो आपको बताई हो गया केरल की राजधानी क्या है? तो केरल की राजधारी है त्रूबंतरम राजगे पसुर्ण क्या है केरल का? तो राजगे पसुर्ण है केरल का? हाथी राज के पच्ची के गर हम बात करें केरल का राज के पच्ची है Great Hornbill केरल का राज के पेंड क्या है तो केरल का राज के पेंड है Narial राज के फूल क्या है केरल का Amaltas तो यह सारे फेक्ट आपको ध्याने रखने है So guys, 20 वा कोश्चन जबाहर सुरंग किसे राज में है यह माचल प्रदेश, जब्मू कस्मीर, उत्राखन, गुवा B option correct हो जाएगा जब्मू कस्मीर अब देखें यहां पर एक कोश्चन बन जाता है अगर पेपर में पूछा जाए कि जबाहर सुरंग के पास इस्थित दर्रा कुमसा है तो आपको ध्यान रखना है कि जबाहर सुरंग के पास इस्थित दर्रा का नाम है बनिहाल दर्रा जबाहर सुरंग बनिहाल दर्रे के पास सुरंग है और भारती केंदर सासित प्रदेश जम्मू और कस्मीर में एक सड़क सुरंग है सुरंग का नाम भारत के पहले प्रदान मंत्री जवाला नहिरू के नाम पर रखा गया है जवार सुरंग 22 दिसंबर 1956 से चालू है सुरंग की लंबाई 2.85 किलोमीटर यानि की 1.77 मील है सुरंग सुरिनगर और जम्मू के बीच साल भर सड़क संपर्की की सुविदा परदान करती है यह भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन बुद्ध सब्द का अर्थ क्या है बुद्ध सब्द का अर्थ होता है एक प्रबुद ब्यक्ति अगर पेपर में पूछा जाए कि बुद्ध के बचपन का नाम क्या था तो बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ यह भी एफेक्ट आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा मंत्री परिशत से पदत्याग करने के लिए मंत्री किसे अपना पदत्याग संबोधित करता है सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन है राष्ट पती गाज अगला कोशन देखेगा महरूली लहो इस्तम्ब कहा इस्तित है जवलपुर अमरसर उदैपुर नईदिल्ली महरूली लहो इस्तम्ब ये कहा परिस्तित है आज हमारी तबियत नहीं ठीक है फिल मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए क्योंकि एक्जाम आप लोगों के काफी निकट है और 31 मार्च से आप लोगों के एक्जाम स्टार्ट है इसलिए मैं आप लोगों के लिए तनी महनत कर रहा हूँ तबियत खराब होने के बापजूद भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं आप लोगों को डेली क्लासे दे रहा हूँ तो आपका अभी कर्तब बनता है कि आप लोग वीडियो को लाइक किजिए ज़्यादा से ज़्यादा महरोली लव स्तम ये कहां परिस्तित है तो ये नई दिली में स्तित कुछ महत्पूर्ण फैक्ट है उनके बारे में जान लीजिए आप लोग जो कि आपकी परिशा की ड्रेश्टी से काफी इंपोर्ण है अगर पेपर में पूछा जाए कि इस इस्तम ये जो इस्तम है ये कहां परिस्तित है तो सही जवाब हो जाएगा केंडी केंडी जो है स्री लंका में है ये आपको ध्यान में रखना है महत्पूर्ण फैक्ट जान लीजिए विस्तृ परिसित दांत का मंदीर स्री लंका में केंडी में इस्तित एक बहुत मंदिर है ये मंदिर पूर्व केंडी राज के साही महल परिसर में इस्तित जो बुद्ध का इस्मृति सेस इस्थल है केंडी स्री लंकाई राजाओं की अंतिम रासधानीती ये मुक्ता मंदिरों के करण विस्व बिरासत इस्थल भी है ये भी का समंद किसे तो रजत फाइवर क्रांती का समंद कपास से है रजत क्रांती का समंद किसे है अंडा से है देखिए एक है रजत क्रांती और एक है रजत फाइवर क्रांती तो रजत फाइवर क्रांती कपास और रजत क्रांती अंडा लाल क्रांती का समंद किसे तो लाल क्रांती का समंद्ध टमाटर से है ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा सरवादिक प्रवासी जन संख्या पाई जाती है तो प्रवासी सरवादिक प्रवासी जन संख्या ये कहां पर पाई जाती है सेंट राज अमेरिका तथा कनाडा में तो आप्शन डी करेक् मात्मा गांदी के साथ कौन सामिल थे C option correct हो जाएगा राजेंदर प्रसाद वा अनुग्रहे नराण सिंग अगर एक्जाम में पूछा जाए कि चमपारण सत्याग्रहे कब हुआ था तो चमपारण सत्याग्रहे हुआ था 19 अप्राइल 1917 ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन वर्स 1957 इसवी में किस समित ने भारत में 303 पंचातिय राज की सरपर्थम सिपारिस की थी इसकी सिपारिस बल्मंत राइ महता समित ने की थी C option correct हो जाएगा अगला कोशन देखेगा उचίν नेले का नियादिस अपना त्याग पत्र किसको देता है तो उचन नेले का नियादिस अपना त्याग पत्र जो है ये देता है राश्ट्पती को A option correct हो जाएगा Nash Question देखेगा राउर केला में लहो इसपातर सायंत कि इस्थापना किस देश के सायोग से की गई है जर्मनी ब्रेटन रोस चापान ए ओप्षन करेक्ट हो जाएगा जर्मनी की सायता से की गई है मैं तो पूर्ण फैक्ट जान लीजिए अगर एक्जाम में पूछा जाए कि हैवी इंजिनेरिंग कॉर्परेशन जो है ये किस देश के सायोग से की गई है तो आपको ध्यान में रखना है चिकोशलाविया दुरगापूर इस्टिल प्लंट किस देश के सायोग से की गई है ब्रेटन के सायोग से की गई है भिलाई इस्पात कारखाना किस देश के सायोग से की गई है सोबियत रूस बोकारो इस्पात कारखान 1969 में पश्चिम जर्मनी के सैउक से उडिशा के सुंदर गढ़ जिले में इस्थापित किया गया है यह आपको ध्यान में रखना है राउड केला इसपात कारखाना ब्रामठी नदी के किनारे बनाया गया है यह फैक्ट आपको ध्यान में रखना है पारादी बंदरगार राउड किला इस बात कारखाने के सबसे नजदीक है यह इफ्रेक्ट आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा गाइस क्या है अगला कोशन है कि भारतिय सम्मिदान के किस भाग में अल्प सधहूं के लिए बिसिज प्रापधान किया गया है बी ओप्शन करेक्ट हो जाएगा भाग थर्ड सोगाइस 32 कोशन विदान परिसत के कितने सदसे राज के राजपालदोरा मनोनित किये जाते हैं सी ओप्शन करेक्ट हो जाएगा एक बटा च्छै अगला कोशन भक्ति को दार्शनिक आधार प्रदान करने बाले पर्थम आचारे काउन थे ये ओप्शन करेक्ट हो जाएगा रामानुज अगला कोशन देखेगा स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्स में की गई थी स्वराज पार्टी की स्थापना वर्स 1923 में की गई थी तो एक वात आपको ध्यान में रखनी है कि स्वराज पार्टी की स्थापना एक जनवरी 1923 को की गई थी पूरी डेट याद कर लीजिए एक जनवरी 1923 को किसके दुआरा सी आरदास और मोतिलान महरू के दुआरा की गई थी ये भी आपको फ्रेक्ट ध्यान में रखना है अगला कोशन सम्मिदान में किन बरवों के सम्मन में बिसेश प्रापधान किया गया है सही जबाब हो जाएगा ओप्शन डी उप्रोक्त सभी अगला कोशन राजा, राम, मोहन, राय और डेविट, हैर निम लिखित किसकी स्थापना से जुड़े हुए थे तो सही जबाब हो जाएगा इस कोशन का हिंदू कॉलेज हिंदू कॉलेज की जो इस्थापना है बरस 1817 इसवी में राजा, राम, मोहन, राय ने डेविट, हैर और अलेक्जंडर, डब के साथ मिलकर कलकता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा अगला कोशन है इसकी देश में आधोनिक तकनिक पर आधारित उनिक कपड़े का पर्थम कारखाना कानपूर में लाल इमलिक के नाम से इस्थापित किया गया था इसकी इस्थापना कब हुई थी अब देखिए ऑप्शन के तौर पे अगर आप देखेंगे कोशन्स बुक में गलत होता है आप लोगों के लिए मैं कापी मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए एक के कोशन्स चाड़ता हूँ तब जाकर मैं उस पर वीडियो बनाता हूँ तब मैं आप लोगों को क्लास दे पाता हूँ और आप लोगों ने देखा होगा, पिछली बार मैंने आप लोगों को CRPF Head Constable, Minister, SI और इस्टोनों की क्लासे मैंने आप लोगों को दी थी, अगर आप लोगों ने एक्जाम दिया होगा, तो आप लोगों ने एक्जाम में देखा होगा कि हमारा पढ़ाया हुआ, 80% से 85% हमार आप लोगों को पढ़ाया है, वही पेपर में आया था, अगला कोशन, पुश मैन बद्दू आदी जन जातियां किस प्राकरतिक प्रदेश में पाये जाती हैं, B option करेक्ट हो जाएगा, ओशन मरुस्थल, अगला कोशन, किस प्राकरतिक प्रदेश में सबसे अधिक दैनिक आपमान पाया जाता है, टैगा प्रदेश मांस वनी प्रदेश, ओशन मरुस्थलिये प्रदेश, विश्वतिये प्रदेश, C option करेक्ट हो जाएगा, ओशन मरुस्थलिये प्रदेश, अगला कोशन, भारत का सरवादिक प्रद्षन उतपादक राज्य है, आंध प्रदेश, पिहार तमिलनाडू पशिम बंग गायश सपोर्ट करेए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पशिम बंग वीडियो को लाइक कर दिये सबी बच्चे बादा कोशन देखेगा ओजोन परत अवस्थित है छोब मंडल, छोब सीमा, समताप मंडल, परकास मंडल किया जा सकता है छोब मंडल, समताप मंडल, मद्य मंडल, आयन मंडल और वरही मंडल यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है ब्यालिसमा कोशन देखेगा निमली लेकित में से किस परिस्थिती में मंतरी परिसर विगटित नहीं हो सकती है A option करेक्ट हो जाएगा किसी मंतरी के पदत्याग से मरत घाटी इस्थित है सारा मरुस्थल, कालारी मरुस्थल, कालिफोर्निया, अरब C option करेक्ट हो जाएगा कालिफोर्निया मैत पूर्ण फैक्ट जान लीजिए मरत घाटी सेंग्त राज अमेरिका के पूर्वी कालिफोर्निया में इस्तित है यह एक रेगिस्थानी घाटी है और गर्मियां बढ़ने पर दुनिया के सबसे गर्म इस्थानों में से एक हो जाता है यह भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन बिस्थान का सबसे गर्म प्रदेश का उनसा है बिस्थान का सबसे गर्म प्रदेश की यहां पर बात हो रही है बिस्थान का सबसे गर्म प्रदेश है सारा तुल्य प्रदेश डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 45 कोशन देखेगा किस फसल के लिए पानी की अधिक्ता आवश्यक है लेकिन जमाओं की नहीं धान, जोट, चाय, मुंगफली तो इस कोशन्स का सही जवाब हो जाएगा Option C, चाय टीपू सुल्तान की राजधानी थी स्रीरंगपत्नम, मैसूर, बैंगलोर, भागिनगर तो तो सही जवाब हो जाएगा Option A, टीपू सुल्तान की राजधानी थी स्रीरंगपत्नम महतफुण फेक्ट जान लिजिये टीपू सुल्तान की राजधानी स्रीरंगपत्नम थी टीपू सुल्तान 1772-1799 तक मैसूर का सासक था स्री रंग प्रटनम में ही इसने सुतंतरता का परथम ब्रच लगाया टीपू सुल्तान ने सार्दा देवी की प्रतिमा इस्थापित की टीपू सुल्तान ये कहा करता था कि सो दिन चूहों की अप्यक्षा जीने से अच्छा है कि एक दिन सेर की तरहें जियाज जाए अगला कोशन निम्न देशों में सबसे अधिक जन संख्या किसकी है इंडोनेसिया, जापान, पाकिस्तान, सूडान अब देखे यहां से कोशन बन जाता है कि निम्न लिखित में से काउन साब विसुका सबसे अधिक जन संख्या बाला लोक तंत्र है तो आपको भारत याद में रखना है कि option में अगर भारत है तो आप भारत पर टिक कर सकते हैं भारत विसु का सबसे बड़ा लोग तंत्र है और चीन के बाद जन संक्या के मामले में विसु का दूसरा सबसे बड़ा देश है देखिया पहले स्थान पर आ गया है जन संक्या के मामले में चीन को पचार दिया जन संक्या के मामले में ये भी आपको ध्यान रखना है और दिल्ली भारत की राजदानी है चीन बिसु का सबसे अधिक अब अबादी वारा देस नहीं रहा है दूसरे नमबर पर आ चुका है ये भी आपको धियान रखना है और अमेरिका को संक्तुराज अमेरिका के रूम में जाना जाता है जन संक्या के ममले अमेरिका दूसरा सबसे बड़ा लोकतंत्र है रूस को रूसी संग के रूप में जाना जाता है छेदफल की टेश्ट से 20 का सबसे बड़ा देश रूस है सिक्कों के अगला कोशन है कि सिक्कों के पवित्र धार्मी गर्णत गुरू गर्णत साई के संगरन करता कौन थे यह option correct हो जाएगा गुरू अरजुन देव अब देखें यहाँ पर एक कोशन पूछा जा सकता है कि जो औरंग जेव था औरंग जेव ने किस सिक्क गुरू की हत्या कर दी थी औरंग जेव ने किस सिक्क गुरू की हत्या कर दी थी गुरू तेक बादूर ये सात्वे नमर के गुरू थे ये आपको ध्यान लखना है तो ये आपको ध्यान लखना है कि जो गुरू तेक बादूर थे ये सिक्कों के सात्वे गुरू थे इनकी हत्या औरंग जेब ने करवा दी थी क्यों करवा दी थी गुरू तेग बादूर 1664-1675 सिक्क धर्म के नौवे गुरू थे और उनकी औरंग जेब ने 1618-1707 के आदेश पर हत्याक कर दी गई उन्होंने मुगलो द्वारा कश्मीर में हिंदू के जबरन धर्म परिवरतन का बिरोत किया और इस बिरोत करण उन्हें औरंग जेब 1618-1707 के आदेश पर मार डाला गया ये भी आपको ध्यान में रखना है और सिक्कों के जो आखरी गुरू थे दसवे गुरू गुरू गोविंद सिंग ये भी आपको ध्यान में रखना है और गुरू नानक देव ये शिक्कों के पर्थम गुरू थे ये भी आपको ध्यान में रखना है अगला कोशन देखेगा निम लेखित में से भारत में पहला नगर निगम कहां इस्तापित हुआ कलकत्ता चेन नहीं मुम्मई दिल्ली आज का हमारा सबसे लाश कोशन रहेगा भारत में पंचायती राज प्रणाली का सुबारम कब और कहां हुआ तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही आसा करते हैं कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक उस्यत जरू करें जो भी नए बच्ची हैं जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफेकेशन बैल आउन करना न भूलें तो मिलते हैं नश वीडियो के साथ जहन जह भारत